Hey guys, a very very good afternoon. कैसे हैं सभी लोग एंड क्या आप सबको मेरी आवाज आ रही है? I welcome you all to Unacademy CA Foundation YouTube channel. Okay, तो सबसे पहले जो लोग मुझे नहीं जानते उनको बता दूं कि I am Mohnish Vora, I am a chartered accountant and मैं ca foundation level पे Economics एंड BCK का सब्जेक्ट पढ़ाता हूं। एंड आज हम स्टार्ट करने वाले हैं bck chapter नंबर 3 की क्लासेस, ठीक है ना। ये जो हमारी क्लासेस रहेगी ये स्पेसिफिकली जून 2023 स्टूडेंट्स के लिए होने वाली है, है ना। अगर आप ca foundation june 2023 में एग्जाम दे रहे हैं तो bck chapter 3 आपको इन हमारी क्लासेस से करना है, पुराने वीडियो से नहीं करना है, ठीक है। तो bck chapter 3 में कुछ अपडेट्स आए हैं, वो क्या अपडेट्स हैं हम आपको क्लासेस के दौरान सारी की सारी चीजें आपको बताएंगे, ठीक है। चलिए अब क्लास चालू होने के पहले सबसे पहले सुन लीजिए कि दिसंबर 22 में बहुत ही ज्यादा जबरदस्त रिजल्ट्स हमारे आए थे ca foundation के। तो जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये है हरित भाटिया, इनको 97 आए थे Economics BCK में, इंडिया के टॉपर थे ये, और यूट्यूब से इन्होंने किया था हमसे। एंड बाकी सारे एमसीक्यू कंपाइलर वो सारी चीजें इन्होंने यूज की थी पढ़ाई करने के लिए। एंड परनीत कौर, ये हमारे Unacademy प्लस के टॉपर हैं, इनको 94 मार्क्स आए थे Economics BCK में। एंड सिर्फ ये लोग ही नहीं, इतने सारे स्टूडेंट थे जिन्होंने पूरा Economics BCK मुझसे कवर किया था एंड ऐसे मार्क्स स्कोर किए हैं, ठीक है। तो मैं चाहता हूं कि इस बार जून 23 में ये सारे रिकॉर्ड्स अब ब्रेक होने चाहिए, ठीक है ना, आप सब कर सकते हैं। चलिए अब आपके जो भी जूनियर्स हैं उनको आप बता देना कि मंजिल BATCH हमारी स्टार्ट हो चुकी है ca foundation दिसंबर 23 वाले बच्चों के लिए। 3rd April से BATCH स्टार्ट हो गई है ऑलरेडी, राइट। तो उनको जरूर आप बता दीजिए इस BATCH के बारे में। एंड MVSIR code अगर आप यूज करेंगे Unacademy में कोई भी subscription अगर लेने तो आप MVSIR code use कर सकते हैं, इससे जो भी ऑफर्स है डिस्काउंट्स आपको सारे मिल जाते हैं। तो you can take Unacademy plus और आइकॉनिक का subscription using code MVSIR। चलिए अब बात करते हैं हमारे bck chapter नंबर 3 की, आ जाइए। तो जैसे कि ये हमारा BCK का पूरा का पूरा सिलेबस है, है ना। जून 23 में 40 मार्क्स का आपका BCK का सब्जेक्ट है, आप सबको पता होगा, जिसमें bck chapter 3 का नाम है दोस्तों business organisations. 6 to 8 marks का इसका वेटेज है ना, 6 टू 8 मार्क्स का वेटेज है। वैसे BCK में सारे ही चैप्टर्स का अराउंड 6 टू 7 मार्क्स का ही वेटेज है, इक्वल वेटेज है, ठीक है। आगे नेक्स्ट, अब सो, हम जो है अभी आपको जो पढ़ाने वाले हैं वो हम आपको पढ़ाएंगे हमारे BCK शास्त्र, मेरी जो बुक है उसके उसके अंदर जो मैंने bck chapter 3 के नोट्स डलवाए हैं उससे मैं आपको ये पूरी पूरी क्लासेस अभी करवाने वाला हूँ, ठीक है। Around six to seven minimum classes इसको लगेंगे इस चैप्टर को, लेकिन बहुत ज्यादा आपको मजा आएगा इस चैप्टर को कवर करके, ठीक है ना। ओके, और एक चीज, ये चैप्टर स्टार्ट करने के पहले जल्दी से सुन लीजिए प्लीज ध्यान से, ये बहुत इंपॉर्टेंट नोट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट नोट है, प्लीज इस नोट को सुन लीजिए पहले इन क्लासेस को चालू करने से पहले, ठीक है। ध्यान दीजिए, हाँ ध्यान देंगे इधर, तो प्लीज देखेंगे, बोलते हैं कि ICAI has given updates of BCK chapter number 3 applicable for June 23 exams in the December 2022, in the December 2022 edition of ICAI Student Journal. अब एक चीज होती है जिसे बोलते हैं स्टूडेंट जर्नल। तो आप जब ca foundation का रजिस्ट्रेशन करवा रहे थे ना, उस समय पे कुछ 9200 या 9400 रुपए कुछ देने पड़ते हैं, जिसमें 200 रुपए आपसे एक्स्ट्रा लिया जाता है कि आपको घर पे होना क्या हमारा एडिशन जर्नल, क्या आपको हमारे घर पे जर्नल होना। तो बच्चे 200 रुपए बचाने के चक्कर में बोलते हैं नहीं नहीं 200 रुपए नहीं देना है, आप मेल पे भिजवा देना। तो जिन लोगों ने 200 रुपए दिए होंगे उनके घर पे आई होंगी ये। हर महीने icai का स्टूडेंट जर्नल आता है, ठीक है, उसमें हर बुक में कोई ना कोई, जैसे फाउंडेशन का, इंटर का, फाइनल का, कुछ ना कुछ समरी दिया होता है, कोई एक आधे सब्जेक्ट का, कोई एक आधे चैप्टर का कुछ समरी दिया होता है। वैसे ही जो जून 23 एग्जाम के लिए जो अपडेट्स है वो इंस्टीट्यूट ने दिसंबर 22 का जो एडिशन है स्टूडेंट जर्नल का, उसमें अपडेट्स दिए थे। सर अब ये दिखता कैसा है, आइए वो बता देता हूं। तो ये दिखता है बेटा ऐसा, ये है icai का स्टूडेंट जर्नल फॉर दिसंबर 22 एडिशन। तो ऐसा ऐसा ये पूरा icai का ही है ये, है ना, icai का ही ये बना हुआ है, राइट। इसमें आपको चेंज क्या आता है bck chapter 3 में, सर चेंज आता क्या है? चेंज आता है इसमें मेजरली मेजरली चेंज आता है चेयरमैन के नाम में, मैनेजिंग डायरेक्टर, सीईओ, सीएफओ के नामों में चेंज हो सकता है। दूसरा बड़ा चेंज आता है बेटा ये रैंकिंग में, रैंकिंग में तो यहां पे ना आपको पहली बात, इस चैप्टर में आपको 34 कंपनीज का डेटा याद करना होता है। इस चैप्टर में आपको क्या करना है, आपको इस चैप्टर में 34 कंपनीज का डेटा याद करना है। अच्छा सर, मतलब मतलब कि आपको 24 इंडियन कंपनीज एंड 10 ग्लोबल कंपनीज का डेटा याद करना है कि ये कंपनी क्या करती है, ये कंपनी कब चालू हुई, कौन सा प्रोडक्ट है, कौन सीईओ है, कौन मैनेजिंग डायरेक्टर है, समझ पा रहे हो, इस कंपनी का फाउंडर कौन था, इसका कंपनी का स्लोगन क्या है, ये सारी चीजें हम यहाँ पे पढ़ते हैं। हेडक्वार्टर कहां पर है इस कंपनी का, ये डेटा आपको 34 कंपनीज का याद करना पड़ता है।
और बच्चे पूरे ही है ना परेशान हो जाते हैं इस चैप्टर को स्टडी मटेरियल से पढ़ के। इसलिए मैंने इस चैप्टर को पढ़ने के लिए बहुत ही जबरदस्त समरी बनाई है और उस समरी के थ्रू मैं आपको ये पूरा का पूरा चैप्टर कवर करवाने वाला हूं। एक छोटी सी झलक आपको दिखा देता हूं समरी की। देखो जैसे कि जैसे कि हमारी ये समरी है, इनकॉर्पोरेशन ईयर की समरी मैंने बनाई है, वैसे ही हेडक्वार्टर की समरी बनाई है यहाँ पे, देन स्लोगन की समरी है, है ना, फाउंडर समरी, मैनेजमेंट टीम में कौन कौन है उसकी समरी, देन हर एक कंपनी का मैंने इस तरह से जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आ सकते हैं, एक कंपनी के जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जिसपे एमसीक्यू आ सकता है उसकी समरी बनाई है, लोगो दिया है, ठीक है ना। लोगो पे जनरली एमसीक्यू नहीं आता है, हम क्लासेस में डिस्कस करेंगे कौन सी चीजों पे आता है एमसीक्यू, किस पे नहीं आता है, ठीक है ना। तो इस प्रकार के पूरे नोट्स होंगे, बहुत ज्यादा आपको मजा आएगा, टेंशन मत लीजिए। एंड ये चैप्टर को हम आपको आसान करके बताएंगे, ठीक है। अब आ जाइए इधर, ठीक है ना। अब सर ये सर ये जो है अगर हमको समरी ये वाली हमको चाहिए तो हम क्या करेंगे? तो आप या तो मैं जब आपको पढ़ाऊंगा तब आपको मेरे साथ साथ लिखना पड़ेगा, जो मैं स्क्रीन पर बताऊंगा आप वो खुद नोट करें, या स्टडी मटेरियल में आप हाईलाइट कर सकते हैं, या अगर आप Unacademy प्लस के स्टूडेंट हैं तो ऑलरेडी उनको वो पीडीएफ नोट्स प्रोवाइड होते हैं, या अलग से अगर किसने मेरी BCK शास्त्र जो हमारी बुक है अगर वो किसने लिया होगा उसमें ये चीज ऑलरेडी अवेलेबल है लेटेस्ट वाले बुक में, ठीक है। अब आइए वापस चलिए, ओके सर, तो हम आपको नोट पढ़ा रहे थे कि इसमें ना कुछ अपडेट्स दिए हैं स्टूडेंट जर्नल में, ठीक है। तो मैंने जो है हमारी इस बुक में सारे अपडेट, इस बुक को पूरा का पूरा अपडेट कर दिया है। The contents of this chapter are updated. अब कुछ चीजें होगी, सुनना ध्यान से, there will be some things which will not match with the ICAI study material. तो घबराना नहीं है क्योंकि स्टडी मटेरियल पहले बना है, स्टूडेंट जर्नल बाद में बना है। तो स्टूडेंट जर्नल में चेंज हुआ तो स्टडी मटेरियल कैसे बदल जाएगा? अब नया एडिशन स्टडी मटेरियल का आया ही नहीं है, इसलिए जो चेंजेस होते हैं वो इंस्टीट्यूट स्टूडेंट जर्नल के थ्रू बता देता है, फिर BCK में पूरा नया स्टडी मटेरियल लॉन्च नहीं करता है, ठीक है। तो ऐसा हो सकता है कुछ चीजें मैच ना हो, जो मैं खुद आपको बताऊंगा कि देखो ये बुक में कुछ और लिखा है पर अब आपको याद क्या करना है, ठीक है। तो आपको टेंशन नहीं लेना है। Everything covered in BCK Shastra and in our classes are totally updated for June 23 exams. तो विश्वास रखें, ठीक है। ओके चल अब हम बढ़ रहे हैं आगे। और एक चीज मैं बता देता हूं, और एक चीज बता देता हूं, do not do not do not है ना, refer Google और internet for searching contents of BCK chapter 3। Sir ये क्या आपने लिखा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है बताना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है बताना। हमारी जो क्लासेस है वो icai स्टडी मटेरियल एंड ये स्टूडेंट जर्नल के हिसाब से होगी। ऐसा हो सकता है कि मैं यहां पे किसी कंपनी के चेयरमैन का नाम आपको बताऊं कुछ, और अभी रियल लाइफ में कोई और चेयरमैन हो, तो रियल लाइफ में क्या हो रहा है वो नहीं देखना है। हमारे बुक में study material and student journal में जो दिया है वो याद करना है। समझ पा रहे हो? ऐसे तो बेटा हर दो महीने में अगर चेयरमैन बदल जाएगा या एमडी बदल जाएगा किसी कंपनी का, तो बुक थोड़ी ना बदलते बैठेंगे। तो एग्जाम के छह महीने पहले तक, एग्जाम के छह महीने पहले तक जितनी चीजें हो गई होती है उस पे एग्जाम आता है। समझ पा रहे हो बात? मतलब कि हमारा कब है, जून में एग्जाम है, हमारा जून में एग्जाम है, है ना। तो हमारा जो है थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक जितनी भी अपडेट्स आए होंगे बस उतने ही एप्लीकेबल है। उसके बाद कुछ चेंज हुआ होगा तो वो हमको एग्जाम में नहीं पढ़ना है, समझा? तो इसके लिए गूगल रेफर नहीं करना है। क्या बात समझ में आ गई सबको? बताइए फास्ट। तो मैं जो यहाँ पे बता रहा हूं स्टडी मटेरियल एंड ये स्टूडेंट जर्नल, ये इसमें जो लिखा है वो याद करना है। क्या बात समझ में आ गई? ओके, क्योंकि कुछ बच्चे ना फिर कमेंट करते हैं, अरे एमबी सर आपको क्या पता, इसका तो चेयरमैन चेंज हो गया, इसका तो हेडक्वार्टर चेंज हो गया, आपने तो गलत बताया। अरे बेटा मेरे को भी मालूम है, मैं स्टडी, मैं ca के बच्चों को अभी पढ़ा रहा हूं, ठीक है ना। ये जीके की क्लास नहीं चल रही है, this is not general knowledge class. हमें ca foundation में BCK का एग्जाम देना है, उसके लिए प्रिपरेशन चल रही है, ठीक है। आगे नेक्स्ट, अब चलो सर, तो हमें क्या करना है, ये 34 कंपनीज का डेटा याद करना है और मैं करा के दूंगा, विश्वास रखें। और बेटा इतने जबरदस्त तरीके से मैं याद करा के देता हूं, इतनी बढ़िया ट्रिक्स आपको मिलेंगी कि बहुत से लोगों ने इसको कॉपी भी किया है अपने क्लासेस में पढ़ाने के लिए, Unacademy में नहीं, Unacademy के बाहर। अब वो कौन है हमको उसमें जाना नहीं है, लेकिन इतना बढ़िया आपको समझ में आएगा कि बहुत सारे लोग इसको कॉपी भी करते हैं ट्रिक्स को, तो अच्छी बात है, सच में हेल्पफुल होगा ना फिर तो। आइए तो बताते हैं, चलिए सबसे पहली बात बोलते हैं हमें इस चैप्टर में करना क्या है। हम इस चैप्टर में 34 दुनिया की 34 कंपनी, जिसमें 24 इंडिया की है, 10 ग्लोबल है, इंडिया के बाहर की होगी, 34 कंपनीज का ओवरव्यू लेना है। क्या लेना है? ओवरव्यू। तो बोलते हैं हमें इस कम, इस चैप्टर में कंपनी का ओवरव्यू लेना है। बोलते हैं company overview is the most effective way to acquire business intelligence and gain vital information about a company, its businesses, their products, services, processes, prospects, customer, supplier, competitors etcetera. बोलते हैं कंपनी ओवरव्यू करना सबसे बढ़िया तरीका होता है to acquire business intelligence. Business के बारे में जानकारी निकालने का सबसे बढ़िया तरीका होता है कंपनी ओवरव्यू करना, जिससे हमें वाइटल, जिससे हमें इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन मिलती है किसी कंपनी के बारे में कि उनके प्रोडक्ट्स क्या है, उनका बिजनेस क्या है, उनके प्रॉस्पेक्ट्स मतलब फ्यूचर में कौन से प्रोडक्ट्स आने वाले हैं, इसकी जानकारी हमें मिलती है। कस्टमर्स कैसे हैं उनके, सप्लायर्स कौन कौन है, कॉम्पिटिटर्स कौन कौन है, इसकी जानकारी हम प्राप्त करते हैं। क्या करके? कंपनी ओवरव्यू करके। अच्छा, बोलते हैं कंपनी ओवरव्यू कौन कर सकता है? बोलते हैं जनरली कंपनी ओवरव्यू करते हैं, it requires expertise of qualified professionals, क्योंकि इसमें हमें डिटेल्ड एनालिसिस करना पड़ता है कंपनी की हिस्ट्री का, उसके स्ट्रक्चर का, फिलोसफी कि कंपनी किन चीजों में मानता है, उनका मिशन क्या है, विजन क्या है कंपनी का, हम सारी बातें करेंगे, है ना। उसके पोर्टफोलियो ऑफ प्रोडक्ट्स, मतलब कौन से टाइप के गुड्स सर्विसेज, कौन से टाइप के प्रोडक्ट्स जो है बनाता है कंपनी, ठीक है ना। बाकी वही चीजें जो यहाँ पे लिखी थी वही सब है, ठीक है। अब अब बात आती है कि सर ये जो कंपनी ओवरव्यू का जो काम है, है ना, या किसी कंपनी का हमने ओवरव्यू किया तो ये करके होगा क्या, किसको काम आएगा, ये कंपनी ओवरव्यू का डेटा काम किसको आएगा? तो हमारे बुक में हमें बताया है कि चार तरीके के बिजनेस प्रोफेशनल्स होते हैं। क्या बोला? चार प्रकार के बिजनेस प्रोफेशनल्स होते हैं जो ये कंपनी ओवरव्यू करते हैं और अपने काम के लिए इसे यूज करते हैं ऐसा। तो चार कौन है बताइए? वो चार लोग हैं बेटा, यहां पे देखेंगे, budget analyst, financial analyst, management analyst and market research analyst. वापस से ये चार लोग कौन है? ये चार बिजनेस प्रोफेशनल्स हैं जो कंपनीज का ओवरव्यू करते हैं। क्यों? अपने काम के लिए, है ना। क्यों करते हैं company overview? To analyse business practices, to identify potential business problems, market requirements, to provide financial, marketing and management solutions. तो कंपनी को एडवाइस देने के लिए, है ना, कंपनी को फाइनेंशियल, मार्केटिंग, मैनेजरियल एडवाइस देने के लिए, है ना, प्रॉब्लम्स आइडेंटिफाई करने के लिए कि अगर कोई कंपनी ज्यादा ग्रो नहीं कर पा रही तो क्यों नहीं कर पा रही होंगी, तो उसके लिए कंपनी ओवरव्यू करना जरूरी है। कौन करता है? ये चार लोग करते हैं। क्यों करते हैं? अपने काम के लिए, ये काम के लिए।
चलिए तो अब बात करते हैं सबसे पहली बात कि बजट एनालिस्ट कौन है। अच्छा, जैसे ही ये चारों की बात हो जाएंगी ना, हम हमारी पहली ट्रिक आपको बताएंगे, तो थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, है ना। एकदम से सर ट्रिक बता दो, ट्रिक बता दो, ऐसा नहीं करना है। तो धैर्य रखें, हमें पूरा चैप्टर कवर करवाना है आपको, तो धैर्य रखो। मैं यहीं पे हूँ, मैं रोज अभी तीन बजे इस यूट्यूब चैनल पे आऊंगा। ऑब्वियसली रोज मतलब मंडे टू सैटरडे, संडे को छुट्टी होगी, ठीक है ना। तो मंडे टू सैटरडे आएंगे, मेरे हिसाब से छह से सात सेशंस में ये खत्म हो जाना चाहिए, ठीक है ना। ओके चलो आइए वापस आइए। तो अब हम बात करेंगे सबसे पहले किसकी, बजट एनालिस्ट। चलो बजट एनालिस्ट कौन होता है, है ना, बजट एनालिस्ट कौन होता है बोलते देखो, जैसे हमारे घरों में, जैसे हमारे घरों में जो है, हमारे घरों में जनरली जनरली ऐसा होता है कि मम्मी बजट बनाती है, बजट बनाती है क्या, बजट कभी भी फ्यूचर का बनता है, पास्ट का नहीं, है ना। मम्मी बजट बनाती है महीने के स्टार्टिंग में कि अब आने वाले महीने में कितना खर्चा होने वाला है, है ना, राशन में कितना खर्चा होगा, इलेक्ट्रिक का बिल कितना आ सकता है, बाकी मिसलिनियस खर्चे कितने होंगे, घर पे कितना खर्चा होगा, इसका एक लिस्ट बनाते हैं। एंड फिर देखते हैं अच्छा अब इस महीने जो है ना थर्टी थाउजेंड का खर्चा होगा। और फिर क्या करते हैं, फिर पापा के साथ डिस्कस करते हैं कि देखो ये ये चीज़ें होने वाली है तो थर्टी थाउजेंड रुपीज़ की ज़रूरत पड़ेगी। फिर पापा वो पैसा प्रोवाइड कर देते हैं। जनरली ऐसा होता है ना, अगर समझो दोनों ही वर्किंग है तो अलग बात है, हम जनरल नॉर्मल एग्जाम्पल है, इसको दिल पे नहीं लेना है। अच्छा बोलते हैं वैसे ही बजट एनालिस्ट क्या करता है, हमें हमारे ऑर्गेनाइजेशन में बजट एनालिस्ट होना बहुत जरूरी होता है ताकि हमारे फाइनेंसेस पे हमारा ट्रैक रहे, to keep a track on finances, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, है ना। और आजकल के कंपनीज के लिए तो और इंपॉर्टेंट हो चुका है। आजकल कंपनीज दनादन दनादन इतना खर्चा करती है, इतना खर्चा करती है, पता ही नहीं चलता है कि पैसा जो आया बिजनेस में वो कहां कहां खर्चा हो गया है। फिर बोलते हैं बजट एनालिस्ट कैसे हेल्प करेगा, बोलते हैं जब आपका साल स्टार्ट होता है ना, आपका जब ईयर स्टार्ट होता है, पहले ही आप एक बजट बना लो, एक स्टेटमेंट बना लो कि अभी आने वाले साल में हम मार्केटिंग में कितना खर्चा करेंगे, हम एडवर्टाइजिंग में, हम प्रोडक्शन में, समझ पा रहे हो, कमीशन देने में, सैलरी देने में, इलेक्ट्रिसिटी का खर्चा, बाकी अलग अलग जो खर्चे होंगे उसमें कितना अप्रोक्सीमेटली खर्चा होगा। अगर हमारे पास एक ऐसा एस्टिमेट बना होता है ना, तो हम हमें फिर हमारे खर्चों को ट्रैक करने में आसानी होती है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैंने बोला था कि फॉर एग्जाम्पल हम मार्केटिंग में पांच लाख रुपए खर्चा करने वाले हैं आने वाले साल में, लेकिन पता चला कि तीन महीने में ही छह लाख का खर्चा हो गया, अरे ये कैसे हो गया? तो फिर इसके पीछे कंपनी फिर क्या करेंगे, एनालिसिस करेंगे कि ऐसा कैसे हो गया, हमने तो पांच लाख ही सोचा था साल भर में होगा, अभी तीन महीने में ही छह लाख। तो समझ पा रहे हो? तो इसलिए बजट बनाना जरूरी होता है। तो बजट क्या होता है, बजट क्या होता है? जो हमारे कंपनी के फ्यूचर के जो खर्चे होंगे, जहां जहां से हम पैसा कमाने वाले, उसका एक स्टेटमेंट इस पे बनाया जाता है, ठीक है। बोलते हैं तो बजट एनालिस्ट क्या करते हैं? ये वो लोग होते हैं जो प्रिपेयर करते हैं बजट्स, ये प्रिपेयर करते हैं बजट्स, है ना। अच्छा, अब मुझे बताएं, मम्मी बोलेंगी कि अगले महीने ना राशन में पंद्रह हजार का खर्चा लगेगा, तो मम्मी ये कैसे बताएंगी? तुक्केबाजी कि मम्मी बोलेंगी देखो पिछले महीने ना चौदह हजार रुपये लगे थे राशन के, तो इस महीने पंद्रह हजार के आसपास लगेंगे। मतलब हम जब बजट बनाते हैं फ्यूचर का तो पास्ट के, समझ पा रहे हो, पास्ट में जो हमारा खर्चा हुआ होगा उसके बेसिस पे बनाएंगे। साथ ही साथ समझो ऐसा हुआ तो कि अगले महीने ना कुछ मेहमान आने वाले होंगे, तो ऐसा होगा कि देखो पंद्रह हजार का तो हमारे घर का ही राशन और मेहमान आने वाले हैं तो तीन हजार रुपये उनके लिए अलग से रखने पड़ेंगे, उनको भी खिलाना पड़ेगा ना। ऐसा तो नहीं बोल सकते खाना खाते वक्त कि आप होटल में जाके आइए खा के आइए, ऐसा तो नहीं होता है। तो पास्ट का जो डेटा है और करंट जो हमारा ट्रेंड चल रहा है उसके हिसाब से फोरकास्ट करते हैं कि क्या खर्चा हो सकता है। कौन करेगा ये सब? बजट एनालिस्ट। बोलते थे prepare budgets based and develop forecast, मतलब क्या खर्चा हो सकता है based on past expenditures and economic trends, समझ पा रहे हो? तो अब ये बजट बनाने के लिए इसको करना पड़ेगा कंपनी ओवरव्यू। पहले कंपनी की जानकारी तो लेनी पड़ेगी ना, समझ पा रहे हो? कंपनी की जानकारी तो लेनी पड़ेगी, यस और नो, बस वही बात है। तो ये क्या करेगा? कंपनी ओवरव्यू करेगा, क्यों? बजट बनाने के लिए, समझा? ऐसा आगे बोलते हैं budget analyst are vital to achieve financial goals, maintain profitability and attain long term growth, है ना। तो हमारे फाइनेंशियल गोल्स मेंटेन रहेंगे, कैसे? हमारी प्रॉफिटेबिलिटी मेंटेन रहेगी, क्योंकि हमें पहले से पता है ना कि कितना खर्चा करना है। अगर ज्यादा का खर्चा हो गया तो पहले ही हम संभल जाएंगे कि बस बस इससे ज्यादा नहीं करना है, हमने बजट के हिसाब से ज्यादा खर्चा ऑलरेडी कर दिया, अब ज्यादा नहीं करना खर्चा, ऐसा, ठीक है ना, ओके। बोलते हैं however they do not make, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, however they do not make final decision, मतलब they do not make final decision. बोलते हैं बजट एनालिस्ट बजट बना के देता है, मम्मी बजट बना के देंगी, अप्रूवल कौन देगा? ऐसा बजट एनालिस्ट बजट बना के देगा, लेकिन वो बजट फाइनल है कि नहीं ये कंपनी के ओनर बताएंगे कि हाँ तुमने जो बनाना चलो ठीक लग रहा है हमें। समझो अगर बजट में चेंज करना है तो ओनर बताएगा कंपनी बजट एनालिस्ट को कि भैया इसमें चेंजेस करो। ये पॉइंट समझ पा रहे हो क्या बोल रहा हूं? अब आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट, फिर बात आती है, नेक्स्ट बात आती है फाइनेंशियल एनालिस्ट, है ना, फाइनेंशियल एनालिस्ट। अच्छा मैं ये एमसीक्यू पूछूंगा, हाँ मैं आपको एमसीक्यू पूछूंगा, who makes final decision regarding budgets?
बजट एनालिस्ट नहीं, याद रखें बजट एनालिस्ट फाइनल डिसीजन नहीं लेता, उसे प्रिपेयर करता है बजट को, और उसको बजट बनाने के लिए कंपनी ओवरव्यू करना जरूरी है। समझ पा रहे हो बात? आगे नेक्स्ट, फिर बात आती है, नेक्स्ट बात आती है फाइनेंशियल एनालिस्ट। ठीक है, फाइनेंशियल एनालिस्ट कौन होता है? आपको पता है, आपने वो कभी ऐसे स्टॉक मार्केट के देखे हैं चैनल्स, है ना, वो सीएनबीसी वगैरह जो होते हैं स्टॉक मार्केट के, उसमें एक मतलब उसमें जो है ना, जब मार्केट का टाइम होता है चालू, तो उस समय पे कोई बंदा होता है ऐसा टाई वाई पहन के बैठा होता है और वो बताते हैं कि इस कंपनी का शेयर खरीदो, इस कंपनी का शेयर बेच दो जल्दी से, है ना, इस कंपनी का शेयर खरीदना अगर प्राइस हजार रुपये हुई तो, वरना मत खरीदना, ऐसा एडवाइस देता हूँ। कौन होता है वो? फाइनेंशियल एनालिस्ट होता है। तो फाइनेंशियल एनालिस्ट क्या करता है? ये रिकमेंडेशन देता है। फाइनेंशियल एनालिस्ट क्या करता है? ये रिकमेंडेशन देता है। क्या देता है? ये एडवाइस देता है ऑन इन्वेस्टमेंट डिसीजन। ये रेकमेंड करता है on a course of action कि आपको किसी कंपनी का शेयर खरीदना चाहिए या बेचना चाहिए। He recommends a course of action such as to buy or sell a company's stock based upon the company's strength, है ना। तो अब ये कैसे रिकमेंडेशन देगा कि कौन सी कंपनी का शेयर अच्छा है किसका बुरा है? कंपनी ओवरव्यू करके। इसको पहले कंपनी की जानकारी तो प्राप्त करनी पड़ेगी ना, ये क्या तुक्केबाजी थोड़ी कर रहा है बैठ के, इसको जानकारी है पूरी कंपनी की, इसलिए वो बता पा रहा है कि कौन सी कंपनी का खरीदना है किसका बेचना है। समझे बात? वैसा आगे बढ़ेंगे, ठीक है ना, आगे बढ़ेंगे। चलिए बोलते हैं कि हम फाइनेंशियल एनालिस्ट को security analyst, equity analyst, investment analyst, rating analyst, ये सब भी बोल सकते हैं। क्यों? क्योंकि ये एडवाइस दे रहा है कौन सी सिक्योरिटी या कौन सा इक्विटी शेयर खरीदे या ना खरीदे। ये एडवाइस दे रहा है कि हमें हमारे पैसों को कैसे इन्वेस्ट करना चाहिए। ये रेटिंग दे रहा है कंपनीज को, कौन सी कंपनी ज्यादा अच्छी है तो शेयर खरीदो, कौन सी कंपनी बुरी है तो भैया शेयर या डिबेंचर मत खरीदना। रेटिंग एनालिस्ट भी बोलते हैं, ठीक है, ओके। बोलते हैं ये कैसे करता है? Financial analyst researches macro economic and micro economic conditions along with the company fundamentals to make business sector and industry recommendations, है ना। तो ये बोलता है पूरे पूरे इकोनॉमी का, मतलब कंपनी का पहले करेगा और उस कंपनी की जो इंडस्ट्री है उसका पूरा एनालिसिस करके अपना ज्ञान देगा कि कौन सा खरीदना है कौन सा बेचना है। समझ पा रहे हो? इसके लिए क्या करना पड़ेगा, इसे कंपनी ओवरव्यू करना पड़ेगा। समझ में आ गई बात है? आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट, अगली बात। फिर नेक्स्ट तो आपको एमसीक्यू का आएगा सर, एमसीक्यू का आएगा, एमसीक्यू बोलेगा who recommends a course of action such as to buy or sell a company stock, क्या बोलोगे? फाइनेंशियल एनालिस्ट। खत्म। आगे नेक्स्ट, बस ट्रिक्स आने वाली। हाँ, ये दोनों पॉइंट के बाद हम ट्रिक बताने वाले हैं पहली, ठीक है ना। चलो ध्यान दीजिए, ओके चलो ध्यान दो। अगला बोलते हैं मैनेजमेंट एनालिस्ट। अगला क्या है? Management analyst. मैनेजमेंट एनालिस्ट कौन होते हैं? जैसे आपने ये सुना है डॉक्टर विवेक बिंद्रा, उनका यूट्यूब है ना, यूट्यूब पर उनका काफ़ी वो उनके चैनल्स हैं और उसमें वो बताते हैं क्या एडवाइस देते हैं कंपनीज को कि आप अपनी कंपनी में जे कर्व, जे कर्व कैसे ला सकते हो। जे कर्व बोलते हैं उसको, जे कर्व। बोले आप अपने कंपनी में, क्या आप भी अपने कंपनी में जे कर्व लाना चाहते हो? जे कर्व मतलब, मतलब कि अभी आपका प्रॉफिट गिर रहा है तो एकदम से कैसे बढ़ाने का प्रॉफिट, ऐसा। तो उसके एडवाइस देते हैं कौन, ये मैनेजमेंट एनालिस्ट, मैनेजमेंट कंसल्टेंट। समझ में आ गया। अब जैसे मेरी कंपनी है एमबी फूड्स लिमिटेड, उसमें लॉसेज हो रहे थे, तो मैंने बोला अरे बिंद्रा जी थोड़ा आइए यार प्लीज़, थोड़ा हेल्प करो, हमें बताइए हम कैसे हमारे बिजनेस की एफिशिएंसी, एफिशिएंसी को कैसे बढ़ा सकते हैं, कैसे हम कम कॉस्ट में, कैसे हम कम कॉस्ट में ज्यादा से ज्यादा बेहतर काम कर सकते हैं जिससे हमारी प्रॉफिटेबिलिटी जो है वो इंक्रीज हो। तो मैनेजमेंट कंसल्टेंट, मैनेजमेंट एनालिस्ट क्या करता है, ये बिजनेस के हेड्स के साथ, है ना, CEO, CFO, managing directors, chairman, उनके साथ बैठ के डिस्कशंस करते हैं, उनको एडवाइस देता है कैसे अपने बिजनेस का एफिशिएंसी, कैसे अपने बिजनेस का प्रॉफिटेबिलिटी आप बढ़ा सकते हो। समझे बात। आगे बोलते हैं management consultant work on case basis, है ना। क्या ये कॉमन सेंस की बात है? मुझे बताओ, अगर मुझे मेरे बिजनेस का प्रॉफिट बढ़ाना था तो मैंने बुलाया बिंद्रा जी को, अब क्या वो मेरे एम्प्लॉय बन जाएंगे क्या? वो क्या मेरे एम्प्लॉय बन जाएंगे? हैं? नहीं, वो केस टू केस बेसिस में काम करते हैं। मतलब आएंगे आपके पास एक आध हफ्ता आपके लिए आपको एडवाइस देंगे, फिर बोलेंगे बाय बाय, अब मैं जा रहा दूसरी कंपनी को एडवाइस देने। बोलते हैं ये केस टू केस बेसिस पे काम करते हैं, मतलब ये एक फ्रीलांस कंसल्टेंट की तरह होते हैं। Generally they work as a freelance consultant. Freelance मतलब क्या? मतलब कि ये व्यक्ति किसी एक कंपनी का एम्प्लॉय नहीं होता, ये एफिशिएंसी को, प्रॉफिटेबिलिटी को इंप्रूव करने का जो एडवाइस है ये अलग अलग मल्टीपल कंपनीज को देता है, ऐसा बोला जा रहा है। समझ में आ गया बात? अब, अब ये कैसे करेगा, ये कैसे करेगा, कैसे एडवाइस देगा? सबको क्या सेम एडवाइस देंगे क्या? नहीं, हर कंपनी को अलग अलग एडवाइस देनी पड़ेगी उनके सर्कमस्टेंसेस के बेसिस पे। तो पहले समझना पड़ेगा ना कि कंपनी करती क्या है, कंपनी का ओवरव्यू लेना पड़ेगा अगर ये एडवाइस देना है तो। एमसीक्यू आएगा, कौन होता है जो बिजनेसेस के हेड्स के साथ बैठता है, एफिशिएंसी प्रॉफिटेबिलिटी को इंप्रूव करने की कंसल्टेंसी देता है, कौन होता है वो? मैनेजमेंट एनालिस्ट। बोलते हैं इनको हम एक प्रॉब्लम देते हैं, बिजनेस का कोई प्रॉब्लम देते हैं, फिर ये लोग पूरा एनालिसिस करने के बाद उसके वायबल सोल्यूशन, पॉसिबल सॉल्यूशंस निकालते हैं। ठीक है, ओके, आगे एंड फाइनली आता है बेटा market, market research analyst. Market research analyst, ध्यान देंगे प्लीज।
फाइनली आता है मार्केट रिसर्च एनालिस्ट। ये कौन होता है? ये हमें एडवाइस देता है, हमें हेल्प करता है हमारे कंपनी का मार्केट शेयर बढ़ाने में, ठीक है ना। तो ये क्या करता है, बोलते हैं they study the strength and weaknesses, they study the strength and weaknesses in order to advise a company about the decision to be taken to increase its market share. MCQ आएगा, है ना। देखो यहां पे भी प्रॉफिटेबिलिटी की बात है, लेकिन मार्केट शेयर की बात नहीं थी। कहां पे? यहां पे। तो अगर एफिशिएंसी बढ़ाने की बात की तो मैनेजमेंट कंसल्टेंट, मैनेजमेंट एनालिस्ट। अगर मार्केट शेयर बढ़ाने की बात कर रहे हैं तो मार्केट रिसर्च एनालिस्ट, ठीक है ना। तो ये क्या करते हैं, ये मार्केट कंडीशन को स्टडी करते हैं, पोटेंशियल ट्रेंड, सेल्स में हमारा सेल्स बढ़ेगा या गिरेगा, ये ट्रेंड पहले एनालाइज करेंगे। ये देखेंगे कि हमारा कंपनी कौन से टाइप का प्रोडक्ट बनाता है, हमारे प्रोडक्ट के क्या फीचर्स हैं, कैसी क्वालिटी है प्रोडक्ट की, हम क्या प्राइस पे हमारे प्रोडक्ट को बेच रहे हैं, हमारा कॉम्पिटिटर का प्रोडक्ट कैसा है, ये एनालाइज करेगा और हमको देगा क्या, कंसल्टेंसी, हमको बताएगा कि आप क्या क्या चेंजेस कर सकते हैं अपने प्रोडक्ट में जिससे आपका मार्केट शेयर बढ़े। They help the organization to compare itself with the competitors and bring about changes and new products to lure more customers and win over competition. कैसे हम हमारे कंपटीशन को हरा सकते हैं और हमारा मार्केट शेयर कैसे बढ़ा सकते हैं, उसका एडवाइस देगा कौन, मार्केट रिसर्च एनालिस्ट। खत्म, याद रहेगा बताइए। अब एमसीक्यू देखेंगे क्या है, एमसीक्यू देखेंगे जल्दी फास्ट। मुझे बताओ बजट कौन प्रिपेयर करेगा, बजट एनालिस्ट। पर बजट का फाइनल डिसीजन कौन लेता है, बजट एनालिस्ट नहीं लेता, ठीक है। आगे फिर मुझे बताएंगे फाइनेंशियल एनालिस्ट को हम security analyst, rating analyst, investment analyst या इक्विटी एनालिस्ट बोलते हैं। ये क्या करता है, ये रेकमेंड करता है अ कोर्स ऑफ एक्शन, कौन से कंपनी का शेयर खरीदना चाहिए, किसका बेचना चाहिए, financial analyst. Next next management analyst या मैनेजमेंट कंसल्टेंट क्या करता है, ये ये एडवाइस देता है कंपनीज को अपनी एफिशिएंसी, एफिशिएंसी को बढ़ाना मतलब कि कैसे हम कॉस्ट को कम करें और कम कॉस्ट में अच्छा सा अच्छा प्रोडक्ट बनाए, हम कैसे कम कॉस्ट में हमारे ऑपरेशंस को और बेहतर कर सकते हैं, उसका एडवाइस देगा कौन बताइए, management analyst. Market research analyst क्या करेगा, ये हम हमारे कंपनी का मार्केट शेयर कैसे बढ़ाए उसका एडवाइस देगा कौन, मार्केट रिसर्च एनालिस्ट। क्या बात समझ पा रहे हो बताइए। और ये चारों लोग क्या करेंगे अपना काम करने के लिए, कंपनी का ओवरव्यू करेंगे, जो हम सीखने वाले हैं, अभी हम करने वाले हैं, चौंतीस कंपनी का ओवरव्यू करेंगे। ये बात समझ में आ गई। अब आगे नेक्स्ट बोलते हैं, देखो जल्दी बोलते हैं, बोलते हैं देखो, हाँ बोलते हैं देखो जल्दी से, बोलते हैं कि ये वाला चैप्टर इंस्टीट्यूट ने आपके स्टडी मटेरियल में क्यों डाला? बोलते हैं the basic idea behind this chapter is to sensitize the student. Sensitize मतलब अवेयर, बच्चों में अवेयरनेस होनी चाहिए, बच्चों को पता तो होना चाहिए कि दुनिया की बड़ी बड़ी कंपनीज कौन सी है, उसके बारे में कुछ तो जानकारी होनी चाहिए ना। The idea of this chapter is to sensitize, aware करना बच्चों को, उनको बताना कि देखो ऐसी बड़ी बड़ी है company, about the existence of business organizations and the importance in the overall economic system of India, कि ये इंडिया के लिए इतनी, इंडिया के लिए इंपॉर्टेंट क्यों है ये सारी कंपनीज, राइट, क्योंकि इनका काम ऐसा है। बोलते हैं जनरली हमने मतलब इंस्टीट्यूट ने ऐसा ट्राई किया है कि जो निफ्टी 50 वाली, जो निफ्टी 50 के अंदर जो कंपनीज है ना उसके बारे में हम पढ़ेंगे। मतलब कि हमें जो 24 इंडियन कंपनीज पढ़नी है उसमें से मेजॉरिटी कंपनी, सारी नहीं, मेजॉरिटी कंपनीज है जो निफ्टी 50 का पार्ट है। अब निफ्टी 50 क्या है? तो बोलते हैं हमारे इंडिया में स्टॉक एक्सचेंजेस कितने हैं बताओ, हमारे इंडिया में कितने स्टॉक एक्सचेंजेस हैं, हमारे इंडिया में स्टॉक एक्सचेंजेस कितने हैं बताइए, है ना, हमारे इंडिया में कितने स्टॉक एक्सचेंज है? वेरी गुड, है ना, मैंने देखा नहीं चैट पर अभी बता रहा हूं, बच्चे लिख रहे होंगे दो, है ना, वेरी गुड। दनादन क्या लगाएंगे? दनादन फटके लगाएंगे बेटा सब, सेल्फ फटके, समझ पा रहे हो? अपने आप को ही क्या बताइए, दनादन, है ना, दनादन लगाएंगे फटके। बेटा इंडिया में बहुत सारे स्टॉक एक्सचेंजेस हैं जिसमें से मेजर दो है, एनएससी और बीएसई। तो एनएससी बीएसई के अलावा भी है स्टॉक एक्सचेंजेस इंडिया में, सिर्फ यही दो है ऐसा नहीं है। तो आज आप घर जाके ये होमवर्क करेंगे और गूगल पे सर्च करेंगे कि कितने एक्चुअल में स्टॉक एक्सचेंजेस हैं इंडिया में, ठीक है, ओके। तो मेजर मैं लिख रहा हूं two major stock exchanges of India, ठीक है, अब सही लग रहा है, है ना, उसके अलावा भी है, ठीक है, हाँ, बस मेजर वाले ये दो हैं। कौन से कौन से हैं अब बोलो, जो आप बोल रहे थे कब से, National Stock Exchange and Bombay Stock Exchange, National Stock Exchange and Bombay Stock Exchange, ठीक है ना। अब, अब क्या होता है, हमारे नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में अराउंड, अराउंड 2000 कंपनीज लिस्टेड है, 2000 कंपनीज क्या है, लिस्टेड है। और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में 5000 कंपनीज के आसपास क्या है, लिस्टेड है, अप्रोक्सीमेटली, राइट, अप्रोक्सीमेटली।
सर अब स्टॉक मार्केट होता क्या है? बोलते देखो देखो जैसे यहाँ पे समझो, जैसे बेटा यहाँ पे समझो रणवीर को शादी करनी है, है ना, समझो रणवीर को क्या करना है, शादी करनी है। तो अब अगर उसको शादी करनी है तो वो गया शादी डॉट कॉम या भारत मैट्रिमोनी वेबसाइट पे गया, उसने अपने आप को लिस्ट किया, समझा बात, अपना प्रोफाइल बनाया, ठीक है, और फिर वहां पे चेक करेंगे, क्या बताइए कि उसको जो भी लोग में इंटरेस्ट होगा, जिससे भी शादी करनी होगी, वो वहां पे प्रोफाइल चेक करेगा, जो पसंद आएगा उसको चुनेगा, बात करेगा, बात जम के तो शादी कर लेंगे। अब मुझे बताओ क्या रणवीर ने शादी डॉट कॉम वेबसाइट से शादी किया क्या? नहीं, मतलब कि शादी डॉट कॉम वो खुद वो खुद कुछ नहीं कर रहा है, वो बस एक प्लेटफॉर्म है, वो बस एक जगह है जहां पे क्या बताइए दूल्हा और दुल्हन जाएंगे, मिलेंगे और अगर बात बनी तो शादी करेंगे। वैसे ही स्टॉक एक्सचेंजेस है। स्टॉक एक्सचेंजेस स्टॉक एक्सचेंजेस खुद शेयर को खरीदते या बेचते नहीं है। स्टॉक एक्सचेंज एक प्लेटफॉर्म है जहां पे सेलर जाएगा अपने शेयर्स को लेके, बायर आएगा और देखेगा, अगर उसको किसी कंपनी का शेयर खरीदना है तो खरीदेगा, नहीं खरीदना नहीं खरीदेगा। जैसे अमेजॉन, देखो समझो मेरे पास मेरे पास जो है मेरा मोबाइल फोन का काम है समझो, ठीक है, तो मैं मोबाइल फोन का मेरा काम है, ठीक है। अब क्या मैं मेरे मोबाइल फोन को अमेजॉन पे लिस्ट कर सकता हूं? हाँ। फिर समझो यहां पर से यहां पर से प्रभाकर गया अमेजॉन पे, मोबाइल फोन का ऑर्डर दिया, तो क्या होगा? अमेजॉन ने कुछ नहीं किया, मैं सेलर मैं हूं, प्रभाकर बायर है, समझा। अमेजॉन क्या है, एक प्लेटफॉर्म है जहां पे बायर और सेलर आके मिल रहे हैं और गुड्स सर्विसेज का परचेज, बाइंग सेलिंग कर रहे हैं। वैसे ही स्टॉक एक्सचेंज एक प्लेटफॉर्म है जहां पे कंपनीज अपने शेयर को लिस्ट करती है और जिसको शेयर खरीदना होगा वो वहां से जाके खरीदता है शेयर को, बस। ये बात समझ में आ गई। अब बात आती है, अब हमें यह देखना है इधर, अब हमें यहां पे यह देखना है कि सर हमें यह बताओ कि स्टॉक एक्सचेंजेस में जो कंपनीज है वो अच्छा परफॉर्म कर रही है या बुरा परफॉर्म कर रही है, ये देखना है। तो इसके ऊपर से एग्जाम्पल आता है कि समझो आपके मम्मी को ना चावल खरीदने थे, चावल मार्केट से क्या खरीदने थे, चावल, ठीक है ना। तो मम्मी को पांच किलो चावल खरीदने थे, तो दुकानदार के पास गए, बोला पांच किलो चावल चाहिए। तो दुकानदार ने बोला ये जो सामने बोरी पड़ी है ना, ये जो सामने बोरी पड़ी है ना, बोले ये बोरी से ले लो, ये बोरी से ले लो चावल।
है ना। तो मम्मी ने बोला ओके। अब इसमें ना मम्मी ने क्या किया, पहले इसमें से एक दाना निकाला चावल का, ये चेक किया, हाँ ये दाना अच्छा लग रहा है, रख दिया। फिर दूसरा दाना निकाला, फिर चेक किया, हाँ ये अच्छा लग रहा है दाना, रख दिया। फिर तीसरा दाना निकाला बोरी से, फिर चेक किया, हाँ अच्छा लग रहा है, रख दिया। मुझे बताओ क्या ऐसा करेंगे क्या? क्या ऐसा करेंगे? एक एक दाना, क्या एक एक दाना चेक करेंगे? बताइए। बोलते हैं नहीं। मम्मी क्या करेंगे ना, इसमें से ऐसा एक मुट्ठी निकालेंगी चावल और चेक करेंगी, अगर ये मुट्ठी में जो चावल है अगर ये अच्छे होंगे ना तो ऐसा अज्यूम कर लेंगे कि पूरी बोरी अच्छी है। वही चीज करता है यहां पे आपका इंडेक्स। तो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का इंडेक्स, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का इंडेक्स या इंडिकेटर ऑफ परफॉर्मेंस, इंडेक्स या इंडिकेटर ऑफ परफॉर्मेंस कि हमारे स्टॉक एक्सचेंज में कंपनीज कैसा परफॉर्म कर रही है। तो निफ्टी, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का इंडेक्स होता है बेटा निफ्टी। क्या होता है? निफ्टी, समझे? मतलब क्या होता है निफ्टी। और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का इंडेक्स होता है बेटा सेंसेक्स, जिसका फुल फॉर्म है सेंसिटिव इंडेक्स। इसका फुल फॉर्म होता है सेंसिटिव इंडेक्स, ऐसा, ठीक है ना। तो बहुत से बच्चों को यह भी नहीं बताऊंगा कि शॉर्ट फॉर्म है, अगर पता था तो अच्छी बात है, चलो कोई बात नहीं। तो अब क्या बोलते हैं, अब क्या बोलते हैं, मुझे यह जानना था कि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में कंपनीज कैसा परफॉर्म कर रही है, तो हम क्या एक एक कंपनी का परफॉर्मेंस देखेंगे क्या? हाँ इसका प्राइस बढ़ा, हाँ इसका प्राइस गिरा, अच्छा इसका बढ़ा क्या, अच्छा अच्छा इसका गिर गया, ऐसा एक एक देखते बैठेंगे क्या? बोलते काम करो, जो स्टॉक एक्सचेंजेस में टॉप 50 कंपनी है ना, वो बस 50 कंपनी का डेटा देखो, अगर वो 50 कंपनी का प्राइसेस बढ़ेगा तो ऐसा अज्यूम कर लो कि बाकी 2000 का भी बढ़ा है, समझे क्या? बस जैसा हमने चावल में किया कि मुट्ठी भर चावल चेक किए, अच्छा ये चावल अच्छे थे क्या, ओ मतलब बोरी भी अच्छी है, मतलब अगर कि निफ्टी का, अगर निफ्टी में 50 कंपनी, निफ्टी 50 बोलते हैं, तो निफ्टी में जो 50 कंपनी का जो का जो परफॉर्मेंस है अगर वो अच्छा होगा तो अज्यूम कर लेते हैं अच्छा मतलब नेशनल स्टॉक एक्सचेंज भी इंप्रूव हो रहा है, बस मार्केट बढ़ रहा है। ये समझा बात क्या बोल रहा हूं? वैसे ही सेंसेक्स में 30 कंपनीज का डेटा लेते हैं, बोलते हैं पांच हजार कंपनीज का परफॉर्मेंस देखना है कि एक एक का, का देखते बैठेंगे क्या? बोलते हैं काम करो, टॉप थर्टी कंपनी निकालो, हाँ इसका चेक करो, ये सारी अच्छी अच्छा परफॉर्म कर रही है, ओ हो हो मार्केट अच्छा परफॉर्म कर रहा है, ये थर्टी कंपनीज अच्छा परफॉर्म नहीं कर रही, अरे यार मार्केट अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा है, ऐसा समझ में आ गया। तो ये क्या है सेंसेक्स निफ्टी, ये है इंडिकेटर ऑफ परफॉर्मेंस, ठीक है। फिर आजकल अभी सेक्टर वाइज भी आ चुके हैं, जैसे कि बैंक बैंकिंग सेक्टर का अलग बनता निफ्टी, समझा, कि जिसमें सिर्फ बैंकिंग के जो टॉप बैंक्स होंगे उनका परफॉर्मेंस देखते हैं, तो हमें पता चलेगा इंडिया में बैंकिंग सेक्टर ग्रो कर रहा है कि गिर रहा है। फिर आईटी सेक्टर का अलग होगा, समझ पा रहे हो ऐसा। तो अभी सेक्टर वाइज भी हो चुका है ये इंडेक्स, अब छोड़ो, हमें बस कॉन्सेप्ट समझना था। तो हमारे कोर्स में जो निफ्टी फिफ्टी के अंदर कंपनीज है उसमें से कुछ कंपनीज को निकाल के आपको इंडियन कंपनीज में पढ़ना है बस। ऐसा भी हो सकता है कि हमें कोई इंडियन कंपनी पढ़ रहे हैं पर वो निफ्टी में ना हो, बस आपको ऐसा बताया जा रहा है कि आपको टॉप कंपनीज के बारे में पता होना चाहिए था, इसलिए निफ्टी में से कुछ कंपनीज को निकाल के आपको बता रहे हैं हमारे सिलेबस में। समझिए क्या बात बताऊं, पक्का बस ये बात बोल रहे हैं कि हम यहाँ पे ट्राई करेंगे कि निफ्टी फिफ्टी के कुछ मेजर कॉर्पोरेशंस को कवर करें। ओके, अब हम आगे पढ़ेंगे, बोलते हैं अगर कहीं पे कंपनी लिखा है तो कंपनी का मतलब कॉर्पोरेशन या ऑर्गेनाइजेशन, बोलते हैं हम इन शब्दों को इंटरचेंजेबली यूज कर सकते हैं, कंपनी मतलब ऑर्गेनाइजेशन या कॉर्पोरेशन, ऐसा बोलते हैं। इंडस्ट्री या सेक्टर, इन दोनों का मतलब भी सेम होता है। जैसे मैंने बोला टेलीकॉम इंडस्ट्री, जिसमें वोडाफोन, आइडिया, बीएसएनएल, एयरटेल, जियो ये आएंगे, तो हम बोल सकते हैं टेलीकॉम इंडस्ट्री या टेलीकॉम सेक्टर। तो हम जब कंपनी की बात करते हैं तो सिंगल कंपनी की बात कर रहे हैं, पर जब हम सेक्टर की बात करते हैं, इंडस्ट्री या सेक्टर, तब हम ग्रुप ऑफ कंपनीज की बात करते हैं। जैसे एयरटेल ये एक कंपनी है, पर टेलीकॉम सेक्टर ये क्या हो जाएगा, पूरा इंडस्ट्री, टेलीकॉम सेक्टर, ऐसा, ठीक है, ओके, बस खत्म। आइए अब बाकी की चर्चा करते बाद में। आइए अब जिसके लिए, अच्छा बीच में कुछ टॉपिक्स है ये मैं स्किप नहीं कर रहा हूं, कुछ स्किप नहीं कर रहा हूं, सब कराऊंगा, धैर्य रखो। पर क्या आज अगर ट्रिक्स नहीं कराया तो बच्चों लगा सर आज तो कोई ट्रिक हुई नहीं, तो अब देखो ट्रिक आ रही है, आइए। तो अब सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम सबसे पहले हम इंडियन कंपनीज अलग से पढ़ेंगे, ग्लोबल कंपनी अलग से पढ़ेंगे। तो हमें 24 इंडियन कंपनी पढ़नी है, 24 इंडियन कंपनीज के बारे में पढ़ना है, है ना, और 10 ग्लोबल कंपनीज के बारे में पढ़ना है अलग से। तो पहले इनका बात करेंगे, बाद में ग्लोबल पे जाएंगे, ठीक है ना बात, ओके। अब अब इसका इनकॉर्पोरेशन ईयर की बातें हम कल करेंगे, आज हम पढ़ने वाले हैं इसके हेडक्वार्टर की ट्रिक।
तो अभी अभी आज सात अप्रैल तीन बज के अड़तालीस मिनट आपको 24 कंपनी का हेडक्वार्टर याद नहीं है, करेक्ट? अभी इस समय पे आपको 24 कंपनी का हेडक्वार्टर याद नहीं है, बट अगर मैं आपको कहूं कि 10 से 15 मिनट में आपको ये 24 के 24 कंपनी के हेडक्वार्टर याद हो जाएंगे तो तो आइए इसके ट्रिक के साथ हम करते हैं स्टार्ट। हम आपको जो 24 कंपनी हमें पढ़नी है, अच्छा सर इंडिया में क्या सिर्फ 24 कंपनी है क्या? बेटा अगेन दनादन फटके लगाना है, दनादन दनादन लगाना है। बेटा इंडिया में बहुत सारी कंपनीज हैं, हमें हमारे कोर्स में 24 इंडियन कंपनी के बारे में पढ़ना है। समझ में आ गई ना बातें? वेरी गुड। अब आइए, अब आइए इधर। ओके सर समझ में आ गई बात। अब अब सारे के सारे बच्चे क्या करेंगे, सारे के सारे बच्चे रफ पेज निकालेंगे, फास्ट रफ पेज और पेन लेके रेडी रहेंगे, जल्दी से फास्ट, सारे के सारे सारे के सारे रफ पेज लेके रेडी रहेंगे, fast guys come on, yes जल्दी से, सब रेडी है तो डन लिखेंगे फास्ट। चलो तो पेज लेके रेडी रहेंगे, एक मतलब दो तीन रफ पेजेस लो, पेन लो, रेडी रहो जल्दी से। क्या सब लोग रेडी है? कम ऑन, क्या सब लोग रेडी है? ट्रिक आने वाली है, तो पहली ट्रिक आने वाली है, चलिए ओके, है ना, over excited for the trick. अरे मैं बोल रहा हूं ना आपको नेक्स्ट लेवल मजा आए, नेक्स्ट लेवल मजा आएगा। आइए आइए बेटा, आइए आइए राजा आइए, हम बताते हैं आपको, आइए, ठीक है ना। अच्छा पहले ही मैं डिस्क्लेमर दे दूं, मैं पहले एक डिस्क्लेमर दे देता हूं कि अभी जो मैं ट्रिक बताने वाला हूं ये कुछ एजुकेटर्स ने कॉपी की थी, Unacademy में नहीं, Unacademy के बाहर, ठीक है ना। मैंने कुछ पे हमने अलग से बात भी की थी, अभी भी कुछ एक दो लोग कर रहे हैं और उनको ऐसा लग रहा है कि मुझे पता नहीं है, लेकिन मुझे बच्चे आके सब बता देते हैं, ठीक है ना। तो चले कोई बात नहीं, तो अगर कोई अगर वो भी भूल गए होंगे ट्रिक तो वो भी आके देख सकते हैं, ठीक है ना। आइए आइए तो सुनिए, तो हम पढ़ेंगे अभी इंडियन कंपनीज की हेडक्वार्टर ट्रिक, है ना। और मजे की बात क्या है बेटा पता है क्या? पता अभी वो भी लाइव हो। <laughs> यार यार देखो वीडियो को लाइक करके जरूर जाना, ठीक है ना। ओके चलो वीडियो को लाइक करके जरूर जाना बेटा। आइए बेटा नहीं सॉरी सर, हाँ जी आइए बेटा वापस। तो आइए यहाँ पे देखेंगे हाँ, तो इंडियन कंपनीज की हेडक्वार्टर की ट्रिक, ठीक है ना। अब सुनिए, तो मैं जब इसकी ट्रिक बता बना रहा था ना, तो मैंने ऐसा निकाला कि यार पांच ऐसी कंट्री, पांच ऐसी सिटीज हैं, पांच ऐसी सिटी है। अच्छा, हेडक्वार्टर का क्या होता है, जैसे एक कंपनी है, उस पूरा इंडिया भर में काम है, तो हर अलग अलग सिटी में, हर अलग स्टेट में ब्रांच होगा, पर एक ऐसा ऑफिस होता है जो हेड ऑफिस होता है, है ना। आपको आपको जो है आपके जब कंपनी बनती है तो अउआ और मऊआ बनता है, article of association, memorandum of association. तो मऊआ में बताना पड़ता है डोमिसाइल क्लॉज में हेडक्वार्टर कहाँ है, ब्रांचेस कितने भी हो सकते हैं, हेडक्वार्टर बताना पड़ेगा, वो वो हेडक्वार्टर बताने वाले हैं, समझा बात। अब सुनिए ध्यान से, अब क्या बोलते हैं, हाँ अब क्या बोलते हैं, ध्यान दीजिए, ठीक है ना। अब तो मैंने देखा पांच ऐसी सिटीज हैं जहां पे एक कंपनी का हेडक्वार्टर है जो हमारे कोर्स में है, ठीक है। तो मैंने उन सबके इनिशियल्स एक साथ लिखे, तो उससे एक बहुत ही बढ़िया शब्द बन रहा था, और वो शब्द बन रहा था बेटा फुग्गा, है ना। वो शब्द बोल रहा था क्या बताए, फुग्गा। तो बलून को हिंदी में क्या बोलते हैं, गुब्बारा या फुग्गा। हाँ, लेकिन स्पेलिंग वो होंगी जो मैं बताऊंगा, है ना। तो हमारी पहली ट्रिक है कि बचपन में, अब याद रखो ट्रिक क्या है, बचपन में एक फुग्गा। ट्रिक क्या है, एक फुग्गा। बचपन में हमें एक फुग्गा भी मिल जाए तो हम खुश हो जाते थे। बचपन में अगर हमें एक फुग्गा भी मिल जाए तो हम खुश हो जाते थे। पहली ट्रिक है बेटा फुग्गा, एक फुग्गा मतलब ये फुग्गा वाली सिटीज में सिर्फ एक ही कंपनी का हेडक्वार्टर है। अच्छा चलिए चेक करेंगे। तो पी से आता है बेटा पुणे, एच से आता है हैदराबाद, ठीक है ना, यू से आता है उत्तराखंड, जी से आता है गुरुग्राम या गुड़गांव जो लोग बोलते हैं, और ए से आता है अहमदाबाद, ठीक है ना। सो पुणे, हैदराबाद, उत्तराखंड, गुरुग्राम, अहमदाबाद। अच्छा अच्छा है ना, हाँ। तो बोलते हैं एक, एक क्या बताइए, एक फुग्गा है, क्या बोला, एक, एक फुग्गा, ठीक है। तो पुणे, हैदराबाद, उत्तराखंड, गुरुग्राम, अहमदाबाद। अच्छा, अब पुणे में कौन सी कंपनी का हेडक्वार्टर है, अब पुणे में कौन से कंपनी का हेडक्वार्टर है, आइए देखेंगे। तो बोलते हैं पुणे में जो है, बोलते हैं पुणे में जो है वो है बजाज ऑटो का हेडक्वार्टर। तो हम बजाज ऑटो के बारे में पढ़ने वाले हैं हमारे उसमें, ठीक है। तो पुणे में किसका है, बजाज ऑटो। हैदराबाद में किसका है, हैदराबाद में है बेटा डॉक्टर रेड्डीज, तो ये दवाई की कंपनी है, ठीक है, बजाज ऑटो ऑटोमोबाइल्स की कंपनी है, डॉक्टर रेड्डीज दवाई बनाने की कंपनी, ठीक है, ओके। देन उत्तराखंड में क्या है, ONGC, oil and natural gas corporation, है ना। देन गुरुग्राम, तो इसको ना थोड़ा सा लय में बोलना है आपको, रिदम में बोलना है, है ना, इसको थोड़ा रिदम में बोलना है, ठीक है। कैसे बोलेंगे रिदम में? रिदम में बोलेंगे grid grid Gurugram, grid Gurugram, grid Gurugram, ठीक है। तो पुणे में बजाज ऑटो, हैदराबाद में डॉक्टर रेड्डीज, उत्तराखंड में ओएनजीसी और गुरुग्राम में पावर ग्रिड। तो ग्रिड गुरुग्राम, ग्रिड गुरुग्राम। अब सुनिए ध्यान से, टेंशन मत लो, अभी आप हम इसको जब और एक दो बार लिखेंगे ना आपको दन्न से याद हो जाएगा, ठीक है ना, टेंशन नहीं लेना है, ध्यान दीजिए, ठीक है। अब अब क्या हुआ, अहमदाबाद। अब अहमदाबाद है गुजरात में। अच्छा, ये ट्रिक भी कॉपी किया है अभी जो बताने वाला हूं, देख रहे हो ना आप, मुझे पता है आप कर रहे हैं। अहमदाबाद, सुनिए ध्यान से, इसमें देखो, तो अहमदाबाद में देखो क्या है, सुनिए क्या हुआ, अहमदाबाद गुजरात में, अहमदाबाद गुजरात में है, ठीक है ना, ओके। अब ध्यान दीजिए क्या होता है कि हमें हमारे 24 इंडियन कंपनीज में से सिर्फ दो ही ऐसी कंपनी है जो गुजराती की है। हमें जो 24 इंडियन कंपनी पढ़नी है ना बेटा, हमें जो 24 इंडियन कंपनीज के बारे में पढ़ना है उसमें सिर्फ और सिर्फ दो ऐसी कंपनी है जो गुज्जू की है, गुज्जू है ना, गुजराती की है, जी यू जे जे यू है ना, हाँ गुज्जू। तो देखो एक है बेटा अदानी, अदानी हाँ वही जो अभी, वही जिसके अभी न्यूज चल रही है, हाँ, वही उसी का अदानी। और दूसरा है बेटा अंबानी, जिसकी न्यूज वैसे भी चलती रहती है, रिलायंस इंडस्ट्रीज, है ना। तो एक कौन है अदानी और दूसरा है अंबानी, ये दो ही लोग हैं, अंबानी की रिलायंस, अदानी की अदानी, नाम ही है कंपनी का अदानी। तो दो ही 24 में से जो हमें पढ़नी उसमें से दो ही कंपनी है जो गुजरात की है, जो कहाँ की है बताओ, जो कहाँ की है बताइए ना, जो है बेटा, जो है बेटा कहाँ की, गुजरात की, समझ पा रहे हो? हाँ। अब अंबानी जी का तो आपको पता है, अब आपको अंबानी जी का तो पता है ना, अंबानी जी जो है इनका घर एंटीला, वो मुंबई में है, इनका अंबानी जी का घर मुंबई में है एंटीला में, तो वो क्या अपना घर छोड़ के अहमदाबाद जाएंगे क्या हेडक्वार्टर में बैठने? अच्छा, तो अंबानी जी का घर मुंबई में है तो बोलते हैं मेरे को हेड ऑफिस भी मुंबई में ही छोड़ना, तो रिलायंस का हेड ऑफिस मुंबई में है, रिलायंस का हेड ऑफिस मुंबई में ही है। अब कौन सा गुज्जू बचा, ये एक ही तो गुज्जू बचा, अदानी, बस इसका हेडक्वार्टर अहमदाबाद में है। चेक करो, तो यहां पे आप लिख देंगे अहमदाबाद, दनादन लिखेंगे फास्ट, चलो क्या लिख देंगे, अहमदाबाद।
अहमदाबाद में सॉरी क्या लिखेंगे, अदानी, ओ अदानी पोर्ट्स, अदानी पोर्ट्स, ठीक है ना। तो P H U G A, बचपन में एक फुग्गा, तो पी से पुणे, एच से हैदराबाद, यू से उत्तराखंड, जी से गुरुग्राम, ए से अहमदाबाद। पुणे में बजाज ऑटो, हैदराबाद में डॉक्टर रेड्डीज, उत्तराखंड में ONGC, then grid Gurugram, grid Gurugram and Ahmedabad में बैलेंसिंग फिगर वाला गुज्जू अदानी पोर्ट्स, ठीक है। आगे नेक्स्ट, फिर बात आती है बेटा कोलकाता। फिर अगला आता है आपका क्या, अगला आता है बेटा आपका कोलकाता। बोलते हैं कोलकाता में दो कंपनी के हेडक्वार्टर हैं, ठीक है ना। कोलकाता में दो कंपनी के हेडक्वार्टर हैं, सुनेंगे ध्यान से। तो कोलकाता में दो कंपनी के हेडक्वार्टर है, कौन से कौन से, तो बोलते हैं, बोलते हैं आईटीसी एंड कोल इंडिया। तो इसमें है कोल कोलकाता, कोल कोलकाता, कोल कोलकाता। तो कोलकाता में दो कंपनी के हेडक्वार्टर्स है, आईटीसी एंड कोल इंडिया, है ना, आईटीसी एंड कोल इंडिया, ठीक है। आगे फिर कोलकाता के बाद, कोलकाता के बाद बेटा आता है क्या, बेंगलुरु। कोलकाता के बाद क्या आता है, बेंगलुरु की बात करेंगे, ठीक है। तो बेंगलुरु में बेटा क्या हुआ, बेंगलुरु में क्या हुआ, सुनिए ध्यान से। तो बेंगलुरु में तीन कंपनी के हेडक्वार्टर है, ठीक है ना। अब क्या हुआ ना बेटा, सुनिए ध्यान से। हाँ, तो हमारे क्लास में आदित्य, हमारे क्लास में आदित्य नाम का एक बच्चा है, वो बोल रहा सर मुझे ना बेंगलुरु बहुत ही पसंद है, मुझे बेंगलुरु का खाना, बेंगलुरु के लोग बहुत पसंद है सर। बोलता है आदित्य, बोलता है कि सर अगर शादी करेंगे ना, अगर शादी करेंगे तो बेंगलुरु, बेंगलुरु की ही कोई फैमिली होनी चाहिए। मतलब कि आदित्य क्या चाहता है कि उसकी वाइफ, आदित्य क्या चाहता है कि उसकी वाइफ बेंगलुरु से होनी चाहिए। ये ट्रिक है बेटा इसकी बेंगलुरु की। क्या आदित्य ने बोला कि उसकी वाइफ बेंगलुरु में होनी चाहिए। सर आपने ई तो लिखा ही नहीं बेटा, क्योंकि वाइफ बनने के बाद ई क्या है, ये साइलेंट है, इसका कुछ भी नहीं। बोलते हैं शादी के बाद वैसे भी आदित्य साइलेंट हो जाएगा ना। <laughs> तो आदित्य ने क्या बोला, उसकी वाइफ कहाँ से होनी चाहिए, बेंगलुरु से होनी चाहिए। डब्ल्यू आई एफ, तो डब्ल्यू से आता है विप्रो, आई से आता है इन्फोसिस एंड एफ से आता है फ्लिपकार्ट। और ई क्या है वाइफ का, ई है साइलेंट। क्यों? क्योंकि शादी के बाद वैसे भी बेचारा आदित्य साइलेंट हो जाएगा, है ना, कुछ ज्यादा बोल थोड़ी सकते हैं। समझ पा रहे हो बात? तो बेंगलुरु में तीन कंपनी के हेडक्वार्टर है, W I F, Wipro, Infosys, Flipkart. याद रहेगा? यस और नो? जल्दी से लाइक कर देंगे वीडियो को अगर आपको बात समझ में आ गई है तो, ठीक है ना। अब आगे नेक्स्ट, फिर फिर अगली बात नेक्स्ट है ना, अगली बात देखेंगे, लास्ट आता है बेटा दिल्ली, न्यू दिल्ली। अभी ना बेटा मैं रिसेंटली न्यू दिल्ली गया था मैराथन लेने, और भाई साहब मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि बहुत ही ठंडी होगी दिल्ली में, पर पता चला कि बहुत ही गर्मी थी दिल्ली में यार। अभी रिसेंटली गया था मैं। तो दिल्ली का है, दिल्ली का, दिल्ली में जो है ना यहाँ पे चार कंपनी के हेडक्वार्टर्स हैं, ठीक है ना। और इसका, इसका जो ट्रिक है वो है अग्नि, ए जी एन आई, है ना, अग्नि। तो एयरटेल, गेल, अग्नि है ना, मतलब आग, मतलब गर्मी बहुत है वहां ऐसा। एनटीपीसी एंड आईओसीएल, चेक करो, आइए। दिल्ली में चार कंपनी के हेडक्वार्टर है, Agni, A G N I, Airtel, GAIL, NTPC, IOCL, ठीक है ना, खत्म। अब ध्यान दो, हाँ अब ध्यान दीजिए जल्दी से, अब ध्यान दीजिए, बस हो गया, हो गया, बस पांच मिनट खत्म हो गया। आइए ध्यान दीजिए, मैं आपको एक बात बताऊं, हमारी ट्रिक खत्म हो गई, इतना ही है। मतलब अब चेक करो मैंने कितने कंपनी का हेडक्वार्टर बताया आपको, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, मतलब मैंने ट्वेंटी फोर में से आपको फोर्टीन कंपनीज का तो ट्रिक बता दिया। तो जो बाकी की दस कंपनी बची ना बेटा, बैलेंसिंग फिगर, ये सारी की सारी का हेडक्वार्टर मुंबई में है। मतलब, मतलब कि आपको बोला एक्सिस बैंक का हेडक्वार्टर बताओ, तो आप बोलेंगे एमवी सर ने कोई ट्रिक बताया था क्या एक्सिस बैंक के हेडक्वार्टर में? नहीं, अच्छा मुंबई में हेडक्वार्टर होगा, समझे। आपको पूछा अच्छा हमें सिप्ला का हेडक्वार्टर बताइए, सिप्ला का हेडक्वार्टर का ट्रिक एमवी सर ने बताया? नहीं, अच्छा मुंबई में है, समझ पा रहे हो? हाँ, मतलब कि आपको 14 कंपनीज का याद रखना है, बाकी 10 तो मुंबई में है। अरे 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 ये क्या हो गया सर? बस और क्या है, और क्या है, चलो चेक करो वापस से एक बार देखो जल्दी से। हाँ, बचपन में हमें, बचपन में हमें एक फुग्गा मिल जाए तो हम खुश हो जाते थे। पुणे, हैदराबाद, उत्तराखंड, गुरुग्राम, अहमदाबाद। तो पुणे में बजाज ऑटो, हैदराबाद में डॉक्टर रेड्डीज, उत्तराखंड में ONGC, then grid Gurugram, grid Gurugram and Ahmedabad में बैलेंसिंग फिगर वाला गुज्जू अदानी, अदानी पोर्ट्स।
फिर आगे कोलकाता में दो कंपनी के हेडक्वार्टर है, ITC and Coal India. Coal Kolkata, Coal Kolkata, ये सारा कॉपी किया गया है। मुझे बताना बाद में, अगर आप, बाद में भी आप किसी का वीडियो देखते हो बताना है कि MVSIR की ट्रिक आपकी कॉपी हुई है करके। आगे फिर बेंगलुरु, आदित्य ने बोला, आदित्य ने क्या बोला सर क्या बताइए, शादी तो भैया हाँ बैंगलोर से होनी चाहिए वाइफ इसकी, ऐसा आदित्य बोल रहा है। तो W I F, W I F और ई साइलेंट है, है ना, क्योंकि शादी का आदित्य साइलेंट हो जाएगा, ऐसा बोल नहीं पाएगा जाता। तो W I F Wipro, Infosys, Flipkart, है ना, बेंगलुरु। और आगे देखो दिल्ली में गर्मी बहुत होती है तो क्या Agni, A G N I, A A G N I, Airtel, GAIL, NTPC, IOCL. अब ये कंपनीज क्या करती है, इसके अंदर क्या है वो बाद में देखेंगे। अभी बस ये 14 कंपनीज का ट्रिक है और बैलेंसिंग 10 जो भी होंगी कंपनीज वो सब मुंबई में हेडक्वार्टर है। खत्म, टाटा बाय बाय रे, हो गया हो गया, समझा। अच्छा अगर ग्लोबल कंपनी का अलग से देखेंगे, या अभी इंडियन का है ग्लोबल का अलग से देखेंगे, ठीक है, बात समझ में आगे बताइए फास्ट, ठीक है ना। तो अभी आपको क्या करना है, घर पे जाके इसको दो बार लिखना है। घर पे जाके मतलब क्लास आज होगी ना, अभी कल 3 बजे होगा अगला क्लास, कल 3 बजे नेक्स्ट क्लास होगा, कल और ट्रिक्स बताऊंगा मैं इनकॉर्पोरेशन ईयर की। तो कल के पहले आपको दो बार लिखना है, है ना, हाँ, और मुझे सेंड करें जहां कहीं भी आप कनेक्टेड होंगे मुझसे, या प्लीज लिखिए, बस इंपॉर्टेंट क्या है, लिखना इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। और अगर मैं आपको बोलूंगा सेंड करो तो आप जरूर लिखेंगे, प्लीज लिखिए, जो इसको लिखेंगे उसको याद होगा जल्दी, बस ये इंपॉर्टेंट है। समझ में आ गई बात है, येस और नो बताइए जल्दी से। तो आपको होमवर्क इसको दो बार ये ट्रिक को लिख के आना है, मैं गारंटी दे रहा हूं, गारंटी। अभी 50-60% बच्चों को तो वैसे भी याद हो गया होगा, जिसको नहीं हुआ दो बार लिखने के बाद तो ऐसे ही याद हो जाता है। समझ पा रहे हो बात, मजा आया या नहीं बताइए, मजा आया या नहीं बताइए जल्दी से। Okay, so thank you so much, I hope कि आपको जो है मुझसे पढ़ के आया होगा मजा। और जैसे कि मैंने आपको बताया, एक बार मुझे बताओ तो जल्दी से, कुछ पूछना चाहता हूं मैं, कुछ पूछना चाहता हूं। मैंने बोला एक बात बताओ ना, ये बीपीसीएल का हेडक्वार्टर कहां पर है? MVSIR ने ट्रिक बताया था क्या? नहीं, अच्छा मुंबई में हेडक्वार्टर है। देखो, अरे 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 जादू हो गया ना, देख समझ पा रहे हो? हाँ, टाटा सन्स का हेडक्वार्टर, MVSIR ने ट्रिक बताया क्या हेडक्वार्टर में टाटा सन्स का? नहीं, उसका तो याद नहीं आ रहा। अच्छा मुंबई में है। ये बात समझ पा रहे हो क्या बोल रहा हूं? हैं? <laughs> क्या बात है, खत्म हो गया यार। चलो तो यार जरूर वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड कमेंट करके बताना कि आपको मुझसे पढ़ के कैसा लगा है। साथ ही साथ जो है अपने सारे जूनियर्स को, सारे जूनियर्स को बता देना कि MVSIR की एंड हमारे पूरे बाहुबली टीम की मंजिल बैच आ चुकी है, 3rd April से स्टार्ट हुई है। ca foundation दिसंबर 23 वाले बच्चों के लिए हमारे चारों एजुकेटर्स इस बैच में पढ़ा रहे हैं, जरूर इस बैच को ज्वाइन करें। Unacademy में कभी भी subscription लेना चाहे अभी लोगे या इंटर में जाके लोगे तो MVSIR कोड यूज करें। अगर आपको मेरा कंटेंट अच्छा लगता है तो जरूर यूज करें MVSIR code and Unacademy plus का subscription बाद में ले लेना, ठीक है। So thank you so much. अपना ख्याल रखें, अपने पेरेंट्स का ख्याल रखें, क्योंकि हम हमारे पेरेंट्स के बिना कुछ भी नहीं है। Thank you so much guys, bye bye. मिलते हैं कल 3 बजे, सबको लेके आना है, ठीक है ना कल। ओके, कल हम बताने वाला है इनकॉर्पोरेशन ईयर की ट्रिक, तो इसलिए कल का क्लास और इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Thank you so much.